Recently Tata group owned Air India ने ये अनाउंस किया कि वो 250 एयरक्राफ्ट खरीदेंगे। इसमें 140 A320 neo, 70 A321 neo जैसे सिंगल आइल एयरक्राफ्ट है। साथ ही चौंतीस A350 1000 और 6 A350 900 जैसे वाइड बॉडी जेट्स भी है। ये एक नया एरा है इंडिया का और इसलिए यहाँ all new long range aircraft Indian market में डेब्यू करेंगे। इसलिए अब लोगों की एक्सपेक्टेशन बहुत बढ़ गई है। एयर इंडिया ओवरऑल पूरी Indian aviation industry से काफी अच्छी उम्मीदें उठा रहा है, जहाँ वे अब दुनिया का largest passenger jet Airbus A380 भी इंडिया में लाने की बात कर रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी साइज का एयरप्लेन है और इसको इंडिया जैसे पॉपुलेटेड कंट्री में कई सालों पहले आ जाना चाहिए था, ऐसी बातें कही गई है। लेकिन फिर भी आज तक इंडिया के अंदर कोई भी कंपनी इसे अपना नहीं पाई। और ये क्यों हुआ और क्या आगे ही फ्यूचर में कभी भारत में देखने मिलेगा, इसके बारे में आज हम जानेंगे। पर आगे बढ़ने से पहले चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशंस को ऑन करना नहीं भूलना। Airbus A380 एक बड़ा वाइड बॉडी एयरलाइनर है जो airbus ने डेवलप किया था। ये दुनिया का सबसे बड़ा पैसेंजर एयरलाइनर है और अकेले full length double deck jet airliner है और ऐसा कोई दूसरा एयरक्राफ्ट मौजूद नहीं है। इसके कारण यहाँ पर एक आम कॉन्फ़िगरेशन में 525 पैसेंजर्स बैठ सकते हैं, लेकिन इसकी मैक्सिमम सर्टिफाइड कैपेसिटी जो है वो है 853 पैसेंजर्स की। इसे एक quad jet engine Lance G P seven two hundred या Rolls Royce Trent nine hundred turbofans के द्वारा चलाया जाता है। और ये दुनिया का करेंटली सबसे बड़ा ऑपरेटिंग एयरप्लेन है, क्योंकि जो इससे ज्यादा बड़ा एक प्लेन था Antonov A N two twenty five Mriya, वो यूक्रेन वॉर के दौरान नष्ट हो गया था, जिसकी वजह से दुनिया का सबसे बड़ा कार्गो एयरक्राफ्ट खत्म हो गया और करेंटली यही दुनिया का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट है। लेकिन इंडिया के अंदर ये क्यों नहीं चल पाता, इसके बारे में समझते हैं। सबसे जो इंपॉर्टेंट और बेसिक चीज है वो है लैक ऑफ डिमांड। हालांकि इंडिया एक बहुत पॉपुलेटेड कंट्री है, Airbus A380 के अंदर जितने पैसेंजर्स आ सकते हैं वो डिमांड को सफाइस नहीं कर पाते। इसका मतलब क्या है, एयरलाइन ज्यादातर दो मॉडल्स पे ऑपरेट करती है। पहला है हब एंड स्पोक मॉडल और दूसरा होता है point to point model. Hub and spoke model पे अगर कोई एयरलाइन चलती है तो प्रॉफिटेबिलिटी A380 को चलाया जाता है। बेसिकली हब एंड स्पोक के अंदर होता यह है कि एक ऐसा रूट है जहां पर एयरलाइन सिर्फ दो पॉइंट्स के बीच नहीं बल्कि अपने हब के जरिए दूर दूर के पॉइंट्स के जरिए पैसेंजर्स को जोड़ती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर देश के बीचों बीच में जैसे इंदौर शहर अगर हम मान ले तो यहाँ पर होगा ये कि हब एंड स्पोक मॉडल में कि सारे के सारे जो एयरप्लेन्स है वो छोटे एयरप्लेन्स आएंगे अलग अलग कोनों से इंदौर में और वहां पर उसे हब के तौर पे फंक्शन किया जाएगा और फिर इन पैसेंजर्स को जो है अलग अलग फ्लाइट्स में बिठाया जाएगा जो कि अपने फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुंचे। इसकी वजह से होता यह है कि पैसेंजर्स को बड़े प्लेन्स के अंदर एक साथ बैठाया जा सकता है जो ज्यादा एफिशिएंटली चले। साथ साथ यहाँ पर जो कनेक्शंस है लोगों के लिए वो बहुत बड़ी संख्या में बढ़ जाते हैं और इसके लिए ज्यादा रूट ऑप्शंस बनकर आते हैं। एयरलाइंस को प्लेन्स भरने की जो कैपेसिटी होती है वो कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है और जो ज्यादा बड़े प्लेन्स है वो ज्यादा एफिशिएंटली भी उड़ सकते हैं कम फ्यूल्स वगैरह उड़ाते हुए पर पैसेंजर के हिसाब से। और जब Airbus A380 design हो रहा था तब वो इसी हिसाब से हो रहा था। ये जो मॉडल है वो यूएस कैरियर अमेरिकन एयरलाइंस ने शुरू किया था और आज भी एमिरेट्स जैसी कई एयरलाइंस है जो इसका ज्यादातर इस्तेमाल करती है। इस मॉडल में कभी भी पैसेंजर जो है वो सीधे फाइनल डेस्टिनेशन पे नहीं पहुंचता, बल्कि एक एयरपोर्ट से वो गुजरता है बीच में। लेकिन ये इंडिया के अंदर सही से नहीं चल सकता, वो क्यों समझते हैं? इंडिया का जियोग्राफिकल लोकेशन इसकी परमिशन नहीं देता। एक जमाना था जब एयरलाइंस की ज्यादा रेंज होती नहीं थी, इसके कारण हब एंड स्पोक मॉडल ज़रूरी बनता था क्योंकि एक लिमिट होती थी कितना दूर प्लेन जा सकता है। साथ साथ कहीं ना कहीं पर कनेक्शन इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे और इतने ज़्यादा छोटे पैसेंजर जेट नहीं थे कि वो एफिशिएंटली और कॉस्ट इफेक्टिव तरीके से पैसेंजर्स को सीधे दो पॉइंट्स के बीच में पहुँचा सके और इसलिए हब्स बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर एग्जिस्ट करते थे। लेकिन ये चीज़ आज के डेट में छोटे डिस्टेंस के लिए खत्म हो चुकी है और छोटा डिस्टेंस से मेरा मतलब पूरा इंडिया जितना बड़ा देश। अगर हम इंटरनेशनल चीज़ों के हिसाब से देखें तो अभी भी ऐसे बड़े बड़े डिस्टेंसेस बनते हैं जिनके बीच में आपको थोड़ा बहुत चेंज तो करना ही पड़ेगा प्लेन और इसलिए मिडिल ईस्ट के देशों के लिए पॉसिबल होता है, जहाँ पर वो दुबई जैसे देश, जो कि हमारे दुनिया के अगर हम ईस्टर्न हाफ़ को देखें, एशिया वाला साइड, अफ्रीका वाला साइड और जो वेस्टर्न भाग को देखें, यूरोप या अमेरिकास, इसके बराबर सेंटर में पड़ता है, जिसके कारण जियोग्राफिकली यहाँ पे हो ये सकता है कि कई सारे पैसेंजर्स को ईस्ट या वेस्ट से इस हब में लाया जाए, उसके बाद में यहाँ पे इनको शफल करके आगे की प्लेन्स में बिठाया जाए और ज़्यादा बड़े एफिशिएंट प्लेन्स के अंदर उनको भर के आगे पहुँचाया जा सके। लेकिन इंडिया बहुत साइड में पड़ता है, जिसकी वजह से यहाँ पर hub and spoke model efficiently चल ही नहीं पाएगा। इनफैक्ट अगर हम नॉर्थ साउथ देश दुनिया के डिवाइड को देखें तो यहाँ पर सिंगापुर भी कुछ हद तक हब बन जाता है, लेकिन ज़्यादातर ट्रैवलिंग जो है वो ईस्ट टू वेस्ट होती है इंटरनेशनली। इसके लिए इंडिया के अंदर ये मॉडल फॉलो करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इंडिया में भी पहले ये मॉडल फॉलो किया जाता था, पर क्योंकि हमारी डोमेस्टिक एयरलाइंस में इतने सारे प्लेयर्स आ गए हैं तो कम प्राइजेस में इतनी सारी फ्लाइट्स डायरेक्ट अवेलेबल है कि हब एंड स्पोक मॉडल की जगह पॉइंट टू पॉइंट मॉडल को फॉलो किया जाता है, जब सिंपली एक ओरिजिन से प्लेन उड़ता है और अपने फाइनल डेस्टिनेशन में लैंड करता है। हब एंड स्पोक मॉडल में दिक्कत ये भी थी कि यहाँ पर जब कोई भी प्लेन एयरपोर्ट पर लैंड करता है तो वहाँ पे उसकी लैंडिंग फ़ीस होती है, वहाँ पे जो है एयरपोर्ट का खर्चा होता है, वहाँ पे वो इंफ्रास्ट्रक्चर पे कॉस्ट आता है, एरोप्लेन जो होता है वो सबसे ज़्यादा मेंटेनेंस का जो इशू उसमें आता है वो लैंडिंग टेक ऑफ के दौरान ही आता है। तो ये सब चीज़ों को काउंट करते हुए जो बड़े एयरक्राफ्ट्स है वो इनएफिशिएंट बन गए हब एंड स्पोक मॉडल के जरिए चलाना, जबकि डायरेक्ट फ्लाइट ज़्यादा एफिशिएंट बन गई। इसलिए देश में आज 400-500 सीट्स रखने वाले एयरलाइंस के अंदर इतनी वॉल्यूम नहीं है। लेकिन इसके अलावा भी कुछ इश्यूज है जो A380 को इंडिया में आने से रोकते हैं। दूसरा है एयरपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर। A380 बड़ा स्पेशलाइज्ड इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत है। रनवेज, गेट्स, टैक्सीवेज, ये सब बड़े इसको लगते हैं। कमर्शियल एयरक्राफ्ट से ज्यादा लंबे रनवे इसको चाहिए। भारत के अंदर कई एयरपोर्ट्स है, खासकर जहाँ पर जो इंटरनेशनल फ्लाइट चलती है वो इसको हैंडल कर सकते हैं, चाहे दिल्ली हो, मुंबई हो, बेंगलुरु हो या हैदराबाद। और कई एयरपोर्ट ऐसे थे जिनके अंदर रनवे को एक्सटेंड करना पड़ता है इन एयरक्राफ्ट को संभालने के लिए। इस प्लेन की विंग स्पैन भी 261 फीट की है, सबसे ज्यादा वाइड कमर्शियल ये जेट भी बनता है, जिसके कारण टैक्सी वेज को भी ज्यादा वाइड होना यहाँ पे जरूरी था। लेकिन देश के अगर बड़े बड़े मेट्रोपॉलिटन एयरपोर्ट्स को छोड़ दें तो ज्यादातर एयरपोर्ट्स इस प्लेन को हैंडल नहीं कर सकते थे और इसके लिए भी इसको नहीं लिया गया। High operation and maintenance cost एक अलग रीजन था। A380 को मेंटेन करना बहुत मुश्किल है compare to other aircraft. Complex है, महँगा है, चार इंजन है जो कि सबसे ज्यादा मेंटेनेंस खाते हैं, बहुत ज्यादा लैंडिंग गियर है जिनमें बहुत मेंटेनेंस होता है, एयर फ्रेम भी बड़ा है जिसकी वजह से यहाँ पर काफी खर्च आता है मेंटेनेंस के लिए। इसके मुकाबले क्रू की जरूरत भी यहाँ पर ज्यादा होती है। यहाँ पर एक्स्ट्रा क्रू है, एक्स्ट्रा cockpit भी यहाँ पे क्रू मेंबर्स के लिए शामिल होता है, जिसकी वजह से कॉस्ट बढ़ जाती है। बड़ा एयरक्राफ्ट होने की वजह से यहाँ पर जब ये फ्लाइट में नहीं होता, ग्राउंड पे होता है, तो वो फ्यूल कंजम्पशन भी बहुत ज़्यादा करता है, लेकिन हवा के अंदर ये काफ़ी एफिशिएंट है। इसकी वजह से ओवरऑल ऑपरेटिंग कॉस्ट बढ़ जाती है और ये एयरलाइंस के लिए अच्छी बात नहीं है। लास्ट जो बड़ा इशू था वो था बैड रेपुटेशन ऑफ इंडिया। अब यहाँ ऐसा नहीं है कि कभी इंडिया में किसी एयरलाइन ने A350 को लाने की कोशिश नहीं की। इनफैक्ट इंडिया की एक एयरलाइन ने कई सालों पहले ही एयरक्राफ्ट के लिए ऑर्डर्स दे दिए थे, पर ये ऑर्डर्ड एयरक्राफ्ट कभी इंडिया में नहीं आ पाए। ये थी इंडिया की किंगफिशर एयरलाइन, जो अपने लग्जरी फोकस्ड एक्टिविटीज के लिए जानी जाती थी। इसने साल 2005 में ही airbus A380 के लिए कई ऑर्डर्स दिए थे, लेकिन गौर देने वाली बात ये थी कि ऑर्डर देते वक्त किंगफिशर एयरलाइन अपने कमर्शियल ऑपरेशंस को भी अच्छे से स्टार्ट नहीं किया था। उन्हें कुछ ही टाइम हुआ था इस इंडस्ट्री के अंदर और इन्होंने A380 को बुक कर दिया। किंगफिशर यहाँ पे बहुत बड़े विजन को देख रही थी और उन्होंने कई सालों के नंबर्स को देखते हुए यहाँ पर 10 ऐसे एयरक्राफ्ट ऑर्डर किए थे। साल 2011 में A380 की डिलीवरी एक्सपेक्टेड थी, लेकिन ये पहुंच ही नहीं पाई क्योंकि किंगफिशर एयरलाइन डिफॉल्ट हो गई थी। airbus ने A380 को इनफैक्ट कलर भी कर दिया था किंगफिशर एयरलाइंस के लिवरी में, यानी कि उनके डिजाइन में, लेकिन ये कभी भी आई नहीं और 2012 में उनको ऑफिशियली सीज भी कर दिया गया और काफी बड़ा नुकसान यहाँ पर हुआ था airbus का इंडियन एयरलाइन की वजह से। इसके कारण कहीं ना कहीं पर इस बड़े एयरक्राफ्ट और इंडिया की डीलिंग के बीच में यहाँ पर दिक्कतें आने लगी। लेकिन ये सिर्फ A380 का इशू नहीं था, कुछ और दूसरी बड़ी एयरलाइंस भी थी जिन्होंने इसके ऑर्डर तो दिए थे, लेकिन टाइम जब डिलीवरी का आया तब इन्होंने इसको कैंसिल कर दिया था। तो क्या ये एयरक्राफ्ट कभी इंडिया के अंदर फिर से आ पाएगा? एग्जैक्टली नहीं बता सकते। कुछ रूट्स ऐसे हैं जहां पर मे बी ये चल सके, लेकिन अभी देखे तो airbus ने खुद इस एयरप्लेन का प्रोडक्शन को बंद कर दिया है, क्योंकि दुनिया के अंदर कई एयरलाइंस ने जो दिक्कतें यहाँ पर इंडिया में फेस की है वो सेम वहां पे भी फेस की है। इसलिए A380 एक फ्लॉप एयरक्राफ्ट भी माना जाता है क्योंकि वो ठीक से चल नहीं पाया और आज के दुनिया के अंदर पॉइंट टू पॉइंट मॉडल ही ज्यादातर देशों के लिए सफिशिएंट है। सिर्फ मिडिल ईस्टर्न हब्स ऐसे हैं जो कि अपने जियोग्राफिकल एडवांटेज की वजह से अभी भी हब मॉडल का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बाकी दुनिया में वो एप्लीकेबल नहीं। उम्मीद करता हूँ आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा। आपके पास कोई सजेशन है तो कमेंट्स में मुझे जरूर देना। मिलेंगे अगले वीडियो में।